यत्र नार्यन्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। संस्कृति और संस्कार के नाम पर जाने वाले भारत में क्या आज बेटियाँ सुरक्षित नहीं है? नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news के इस खास प्रोग्राम में। और प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे महिला खिलाड़ी vinesh phogat से। किस तरीके से vinesh phogat जो है जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट करती हैं और प्रोटेस्ट के दौरान कहीं ना कहीं बृजभूषण पर गंभीर आरोप लगा देती हैं और ये भी कह देती हैं कि उनके पास तमाम सबूत हैं, तमाम तस्वीरें हैं, तमाम वीडियो हैं जो वो छुपा कर रखना चाहती हैं, यानी कि प्राइवेसी को बरकरार रखना चाहते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि बीजेपी के तमाम नेता जो कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तमाम नारे देते हैं, इसके बावजूद भी बीजेपी सरकार में क्या लड़कियां सुरक्षित नहीं हैं? ये तमाम सवाल इस वक्त उठ रहे हैं। vinesh phogat जिन्होंने जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का परचम लहराया, तिरंगा को लहराया और कहीं ना कहीं नाम रोशन कर दिया, लेकिन वहीं देखा जाए तो बृजभूषण जैसे तमाम ऐसे नेता यहाँ पर मौजूद हैं जो कहीं ना कहीं महिलाओं के साथ छेड़खानी करते हैं, यौन शोषण जैसा मामला भी सामने आ जाता है। वहीं मनोज मित्तल की बात कर लो, श्रीकांत त्यागी का जिक्र कर लो, तमाम ऐसे नेता हैं बीजेपी की जो आरोपों में लिप्त होते हैं, इसके बावजूद भी लगातार रैलियां करते रहते हैं, लगातार जो है सरकार उनको टिकट देती है और वो लगातार जीत दर्ज भी करते हैं। इसी मुद्दे को लेकर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है हमारे सहयोगी राहुल। राहुल से भी सवाल लेंगे किस तरीके से यहाँ पर जो बृजभूषण है उनको जेल होगी या नहीं होगी, यहाँ पर नरेंद्र मोदी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे या नहीं करेंगे, या अनुराग ठाकुर कोई बड़ा फैसला कर देंगे। बहुत बहुत स्वागत है राहुल आपका। देखिए, लगातार आप भी खबरें कर रहे हैं, लगातार खबरें पहुंचा रहे हैं जनता तक, क्या लगता है बृजभूषण जो लगातार अभी भी रैलियां कर रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं, उनको जेल होगी या नहीं?
जी शुक्रिया। देखिए, सबसे बड़ी बात अभी हम देख रहे हैं बृजभूषण शरण सिंह। बृजभूषण शरण सिंह एक ऐसे बाहुबली, एक ऐसे नेता जिनका विवादों से बहुत पुराना नाता रहा है। चाहे मैं टाडा केस की बात कर लूँ, दाऊद के साथ बात कर लूँ। और सबसे बड़ी बात क्या है कि बृजभूषण शरण सिंह ने जो साम्राज्य बनाया उत्तर प्रदेश के अंदर, जिस तरीके से कई स्कूल, कई कॉलेजों की अगर हम बात करें तो ये तमाम चीज़ें आज बताती हैं कि इतने कम वक्त में इस तरह से चीज़ें उन्होंने हासिल की। और सबसे बड़ी बात है कि महिला पहलवानों ने जिस तरह का आरोप लगाया, कोर्ट में जो है उनको घसीटने की बात कही जा रही है। हालांकि जो बृजभूषण शरण सिंह है उनके तेवर अब धीरे धीरे नरम पड़ते जा रहे हैं। उसके पीछे की वजह क्या है? क्योंकि जो महिला पहलवान है वो ये कह रही है कि उनके पास तस्वीरें हैं, वीडियोज़ है, अगर वो कोर्ट में आएंगे, मीडिया में आएंगे, तो ऐसे में सबसे बड़ी बात है कि सरकार की चुप्पी भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है। सरकार का चुप रहना क्यों? सरकार अगर इन मुद्दों पर बोलती या स्मृति ईरानी केंद्रीय मंत्री हैं वो इस मुद्दे पर बात रखती तो ये ज़रूरी हो जाता, निर्मला सीतारमन बात रखती तो ज़रूरी हो जाता। लेकिन आज अनुराग ठाकुर जो खेल मंत्री, उन्होंने चुप्पी साधी, स्मृति ईरानी ने चुप्पी साधी, खुद पीएम मोदी, अमित शाह, गृह मंत्री, तमाम बड़े बड़े भाजपा के नेताओं मंत्रियों ने चुप्पी साधी। इसका साफ मतलब है कि भाजपा कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में पड़ना ही नहीं चाहती, जबकि आपका एक सांसद जो है इस पूरे खेल में रचा हुआ है।
बिल्कुल, देखिए दूसरा सवाल ये भी उठता है कि जहां भारत लगातार ये कहता है, बीजेपी पार्टी ये कहती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, हम संस्कार और संस्कृति के लिए जाने जाते हैं। और एक महिला खिलाड़ी जो जंतर मंतर पर लगातार प्रोटेस्ट करती है, अनुराग ठाकुर उसको डिनर के लिए बुलाते हैं, डिनर हो जाता है, इसके बावजूद भी देखा जाता है कि कुछ बड़ा निर्णय नहीं लिया जाता है। इस्तीफा तो ले ही सकते हैं, भले ही जेल हो या ना हो, ये बड़ी बात है, ये बात की बात है, लेकिन यहाँ पर इस्तीफे की मांग भी नहीं की गई, कोई ट्वीट भी नहीं किया गया। बृजभूषण लगातार रैलियां जनसंबोधन कर रहे हैं।
देखिए, एक चीज अगर मैं कहूँ तो एक होता है विश्वास और एक होता है आत्मविश्वास। जरूरत से ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस नहीं रहना चाहिए और जरूरत से ज़्यादा जो आत्मविश्वास में जीता है उसका वही हाल होता है जैसे बृजभूषण का। बृजभूषण शरण सिंह जो ये सोच रहे थे कि भाई मेरे पास ताकत है, मेरे पास पावर है, मैं बीजेपी में हूँ, इतना सब कुछ है, लेकिन आज क्या होता नजर आ रहा है। तो जरूरत से ज़्यादा आत्मविश्वास में वो जी रहे थे। तो जो अभी की तस्वीर हम क्या देख रहे हैं कि बृजभूषण शरण सिंह का भी वही हाल होगा जो कुलदीप सिंह सेंगर का हाल होगा, और जिस तरीके से भाजपा के तमाम बड़े नेताओं का हाल हुआ है। तो आज के वक्त में बृजभूषण शरण सिंह और ऐसे तमाम, मैं अगर कहूँ भाजपा में बहुत सारे नेता हो सकते हैं, मंत्री हो सकते हैं। उत्तराखंड की अगर बात करें, अंकिता भंडारी का मामला सामने आया, उसमें बीजेपी नेता के बेटे का हाथ देखा गया। और देखिए सबसे बड़ी आज अजय मिश्रा, आशीष मिश्रा टैनी, ये कौन है? भाजपा के लोग हैं। तो आज के वक्त में हम क्या देख रहे हैं कि जिस तरीके से ये सत्ता में रहकर जो काम कर रहे थे वो कहीं ना कहीं धीरे धीरे एक्सपोज हो गया। और मुझे ऐसा लग रहा है कि यही बीजेपी के बाहुबल जो जरूरत से ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में रह रहे थे या ओवर कॉन्फिडेंस में जी रहे थे, आज कहीं ना कहीं वो खत्म होता नजर आ रहा है।
देखिए, ये बड़ी बात है और सबसे बड़ी बात निकल कर ये आती है कि बीजेपी के तमाम नेताओं को लेकर बीजेपी पार्टी के आला कमान सामने क्यों नहीं आते हैं। अजय मैसी मिश्रा टेनी का जिक्र किया, आशीष मिश्रा टेनी का जिक्र किया, मनोज मित्तल कंझावला केस में फंसे हुए थे, श्रीकांत त्यागी महिला के साथ अभद्र बात करते हैं, माँ बहन की गालियाँ भी दे देते हैं, इसके बावजूद भी पार्टी में शामिल हैं, एमसीडी चुनाव में लगातार रैलियाँ करते रहे, जनता से मिलते रहे। तो आखिर बीजेपी पार्टी गलत करे तो ठीक है, अगर कोई अन्य पार्टी करती है तो ईडी सीबीआई की जो है रेड पड़ जाती है। हमारे साथ आसिफ भी मौजूद हैं, इनसे भी सवाल लेने की कोशिश करेंगे यहाँ पर कि किस तरीके से आपने देखा कि सत्येंद्र जैन का वीडियो वायरल कर दिया जाता है, विपक्ष को घेरा जाता है, राहुल गांधी का माइक ऑफ कर दिया जाता है, तमाम ईडी सीबीआई की रेड डाली जाती है, लेकिन जब बीजेपी का नेता गड़बड़ी करता है या फिर दुष्कर्म के मामले में सामने आ जाता है तो कोई सुनवाई नहीं होती है। बृजभूषण का जिक्र करना चाहूँगा, बृजभूषण को लेकर अभी तक जो है बीजेपी सरकार ने इस्तीफा भी नहीं मांगा है।
शुक्रिया ऋतिक। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है, जितने भी नाम आपने गिनाए वो सब के सब अपने आप में एक जो है शर्म की बात है कि आज ये लोग बाहर घूमते हैं और इंसाफ के लिए जो बेटियां, देखिए लगातार हमारा लाइव सेशन के दौरान, डिबेट के दौरान बातचीत करते हैं कि बेटियों को आखिर इंसाफ मिलेगा कैसे। इसका रास्ता एक ही है कि जो कानून व्यवस्था पे जो बीजेपी के बाहुबली का कब्जा है, वो बाहुबली हैं, पैसा है उनके पास, और इस उसी के बदौलत एक से बढ़कर एक वकील को खरीद लेते हैं और उसके बाद जो है उसके बदौलत बाहर घूमते हैं, लेकिन ऐसे में नहीं मिलेगा। मुझे लगता है कि ईमानदारी से जब तक सिस्टम मजबूत नहीं होगा, प्रशासन ईमानदारी से काम नहीं करेगा और इन बाहुबलियों से डरेगा तो फिर कैसे मिलेगा? तो मुझे हाँ जी।
बिल्कुल, जैसे आपने कल एक ट्वीट भी बताया था कि ट्वीट में एक चल रहा है कि बृजभूषण है तो बीजेपी है, मतलब बृजभूषण होने का मतलब है बीजेपी है, इस तरीके का ट्वीट ठीक रहता है, इस तरीके का ट्रेंड ठीक रहता है कि मतलब बृजभूषण का मतलब ही बीजेपी है। तो अगर बृजभूषण जैसे नेताओं को बीजेपी अलग करेगी तो इससे तो छवि अच्छी होगी बीजेपी की, फिर भी जो है लगातार ट्रेंड में चल रहा है, ऐसे इसको आप कैसे देखते हैं?
ऋतिक देखिए, ये लोग बताना चाहते हैं ना कि हम बहुत बड़े गुंडे हैं। दरअसल ये लोग खुल के बताना चाहते हैं कि भैया देखिए, आप लोग बोले ना बोले, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि आ, मैं बहुत बड़ा गुंडा हूँ, इस बात को समझिए। मेरे पास पैसा है, मेरे पास कार है, मेरे पास चौदह बीस स्कूल्स है, तो मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ। मैं खुद ही कानून हूँ, मैं खुद ही जज हूँ, ये सारा चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, ये चीज़ समझिए। क्योंकि अगर ये चीज़ नहीं होता तो देखिए ना, एक ललन टॉप का एक इंटरव्यू है उनका, बस जब से वो कह रहे हैं कि भाई मैंने गोली मारी है, ऑन द कैमरा वो कह रहा है, उसके बाद उस पर पता ही है पुलिस प्रशासन चुप है। अब इससे आप, आप अगर आप या मैं कह दूं कि मैंने किसी का मर्डर किया है, कल कल मैं गिरफ्तार हो जाऊंगा, लेकिन वो क्यों नहीं हो रहा है? क्यों? क्योंकि वो बाहुबली है। क्यों? क्योंकि बीजेपी के सांसद है, वोटों का खेल है। और राजनीति हिंदुस्तान की इतनी नीच और गंदी हो गई है कि जिसमें इंसाफ मिलना तो दूर की बात, बात करना गुनाह हो गया है। और यही वजह है कि आज हिंदुस्तान की बेटियों को इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। हमारा अब जो बात कर रहे हैं, देखिए हमारा काम है उसकी आवाज़ उठाना, हमारा काम है अंतिम वक्त तक, क्योंकि देखिए हमारा जज तो नहीं है, हमारा कानून तो नहीं कि हम इंसाफ दिलाएंगे, हमारा काम है आवाज़ उठाना। हम उन बेटियों के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, हम अपने काम हंड्रेड परसेंट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे प्रशासन, यहाँ पे सरकार लापरवाही की वजह से आज ये बेटियां उनके सामने बेबस हो गई है।
बिल्कुल ये सही बात है, ये हकीकत भी है कि आज कहीं ना कहीं सरकार मूक दर्शक बनी हुई है। आखिर सरकार मूक दर्शक क्यों बनी हुई है? सरकार को किस बात का डर है? ये ट्रेंड क्यों चलाया जा रहा है कि बृजभूषण मतलब बीजेपी? ये बड़ी बात है। अनुराग ठाकुर जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं डिनर की बात कर लेते हैं, स्मृति ईरानी शांत रहती हैं, तमाम ऐसे नेता हैं जो कहीं ना कहीं बीजेपी की चापलूसी भी करते हैं, मीडिया में कहीं भी इसका जिक्र नहीं किया जा रहा है। vinesh phogat ने किस तरीके से यहाँ पर जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट किया, ये भी जो है आप सभी ने देखा, तस्वीरें सबूतों की बात की, लेकिन ये वक्त बता देगा कि बृजभूषण जैसे नेता बीजेपी में रहेंगे या फिर उनको जेल हो जाएगी। क्या देश के जो अ, अ, तमाम आला कमान है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात कर लो, अमित शाह की बात कर लो, राजनाथ सिंह की बात कर लो, अनुराग ठाकुर की बात कर लो, क्या ये बृजभूषण सिंह का इस्तीफा मांगेंगे? दर्शकों, आपको क्या लगता है कि बृजभूषण सिंह शरण को लेकर क्या निर्णय सरकार का हो सकता है? जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9news।